धार क्राइम ब्रांच और मनावर पुलिस टीम ने अवैध रूप से हथियारों की तस्करी करने वाले तीन आरोपियों को पकड़ा है, जिनके कब्जे से चार पिस्टल, ग्यारह देसी कट्टे और तीन जिंदा कारतूस बरामद किए गए हैं।
पूरे मामले को लेकर धार जिला पुलिस अधीक्षक आदित्य प्रताप सिंह ने प्रेस वार्ता के माध्यम से जानकारी देते हुए बताया कि धार साइबर क्राइम प्रभारी धीरज सिंह राठौर को मुखबिर से सूचना मिली थी कि मनावर थाना क्षेत्र के रहने वाले अविनाश, मासीनिया अमझेरा क्षेत्र के राहुल टावर और लकी वर्मा के साथ मिलकर सिंघाना क्षेत्र में सिकलीकरों से देसी पिस्टल खरीदकर ऊंचे दामों पर धार, इंदौर और आसपास के जिलों में बेचने का काम कर रहे थे, जो क्षेत्र में है।
आज धार पुलिस सभागृह में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसमें हमारी साइबर ब्रांच की साइबर क्राइम ब्रांच की टीम और मनावर की मनावर पुलिस की संयुक्त कार्रवाई, जिसमें ग्यारह देसी कट्टे, चार पिस्टल और तीन जिंदा कारतूस, एक आर फिफ्टीन मोटरसाइकिल के साथ पुलिस ने तीन लड़कों को पकड़ा है, जिनका नाम राहुल, लक्की और अविनाश है। ये तीनों लड़के ये हथियार लेके जा रहे थे, जिसपे पुलिस ने इनको इंटरसेप्ट किया और पकड़ा है। इसकी कीमत करीब तीन लाख ग्यारह हज़ार है पूरे मशरूके की। और इन्होंने बबीर सिंह और जसबीर सिंह नाम के सिकलीगर से इन्होंने ये हथियार खरीदे थे और ये हमारी क्राइम ब्रांच और मनावर पुलिस की अच्छी सफलता है। इसमें जो बबीर सिंह है उसका पूर्व में रिकॉर्ड है और राहुल नाम का जो लड़का है उसका पूर्व में रिकॉर्ड है।
तो जसबीर सिंह कहाँ का रहने वाला है?
लिहाजा पुलिस ने जाल बिछाया और सिंघाना पहुंचकर पिपली तिराहा के पास से पंद्रह मोटरसाइकिलों के साथ तीन आरोपियों को पकड़ा। उक्त आरोपियों पर पूर्व में भी मुकदमा दर्ज है। आरोपियों के पास से पुलिस ने चार पिस्टल, ग्यारह देसी कट्टे, तीन जिंदा कारतूस और पंद्रह मोटरसाइकिलें जब्त की हैं, जिनकी कुल कीमत तीन लाख ग्यारह हजार रुपए बताई जा रही है। प्रातः दर्पण न्यूज के लिए धार से रोहित श्रीवास की रिपोर्ट।